नमस्कार दोस्तों आज मैं आप लोग को वनसानुगत अनुवांसिक और प्रयावरने चैप्टर से कुछ इनपोटेंट बात बताने वाला हूं जो सीटेट के एक्जाम में अक्सेप पूछे जाते हैं और इसका सीधा संबंध जो है इसके अबजेक्टिक कोशन से होता है तो होता है वह जीवानों कभी नश्थ नहीं होता है जिसे हम निश्बीज भोष के निर्णतर घेक क्योंकि इसका हास्तांतरन होता है बलकि उसका हीक पीडी से दूसरे पीडी में जिसे हम sleण कोछ के भीज कोश के निरनतरता का सिधांत कहते हैं दूसरा सिधान्त है समानता का सिधान्त इसमें किये करता है कि समान चीजों से समान चीजों का जर्म लेना यह या फिर समान समान को जर्म देता है इस सिधान्त को हम समान समानता का सिधान्त कहते हैं जैसे भेर के बच्चे से भेर के बच्चे का जर्म लेना आदमी के बच्च का जन्मन लेना है ना समांच समांञ चीज समांड ज़र्यका सिधानत étant के कहता है कि बच्चे अपने घुन को नहीं होना वच्चों का कहला नहीं होना का जैसे फिसलड़ 성ません होना यहाँ किसी बच्च के काला हो याता है इसका इसका पुछ और थे हैं लेकिन बच्चे कुछ और हो गया इसका मतब होगया कि sis आपने इसमाहित हो सकता है यह यह शोला पीधी तक जो है बच्चों बच्चों में गुन आ सकता है इसको बोलते हैं जीव सांखी की का नियम आप देखिए गुन का हस्तानतरन सोलों पीडियों से आ सकता है इसका एक रेशी होता है कि वन बाइट अपने मतापितास आएगा वन वाइप अपके दादादी से आ सकता है वन बाइट उसके पिछले पीडियों से आ सकता है ऐसे करके वह अपने बच्चों में नेक्स्ट पीडियों तो यह इसका रेशीयों है नेक्स्त है अरजित गुनों के अवित्रन का सिधान्त जन्म के बाद कोई भी मतापिता अपने अरजित गुनों को हस्तांतित नहीं कर सकते हैं उसे हम अवित्रन कहते हैं अरजित गुनों का अवित्रन अब देखिए मतापिता जो है मेहनत मज़ूरी करते हैं किसी के तो उ उनके दोड़ा और दितबुन है उनके काम के दोड़ा वह उन 갑자기 स्नी के श्रील में आ गया हो उसके बच्चे में नहीं ट्रांसफ़र होगा इस नोयग अर्जीत गुनों का अवित्रन का सिधांत कहते हैं जा weaving कि बच्चों में ट्रांस्पर होता है इसलिए उसको वित्रन का सिधान्त करते हैं पिछले था अवित्रन का सिधान्त उसमें वित्रन नहीं होता है अलत करने वाले हमलों जिराफ जो सबसे उची उची पेर की पतिया थी उसको चुन-चुन के खाना से स्टार्ट करिया तो वो उसका गर्दन जो है वो उचा हो गया यही गुन उसके बच्चों में संक्रमन पाया गया वही गुन उसके बच्चों में ट्रांसफर हो गया जिसे हम लैमार्क का सिधान्त के ना खाया करते थे तो उसका गर्दन दिरे-दिरे बड़ा होता गया और यही इसके वच्चों में ट्रांस्फर हो गया यह अर्जित गुन था लेकिन अगले पीदिम ओड्रांस्फर हो गया यह अरजित गुन त्रांस्फर हो गुन और यह पढ़ाय वाला गुन यह है गुन जो है मतलब थास अब यह काल्पनिक चीज़े होगी जिसे यह दिखता नहीं है लेकि लाइमार्क में जो चीज़ होता है इसमें गुन वाला गया तो इसको उसको हम डिफ्रेंशियेट कर सकते हैं कि डार्वीन का सिधान में भी क्कूइब दंभी होता है इक ही मता के दो संदांट भी एक तरह के नहीं हो‌ Championships होते हैं लेकिन अलग अलग जो विकास का असक्ट है वो अलग-अलग होता है इसका अलग-अलग हो सकता है तो यह सिधांत हमारे जो है अनुमानसिक और वनसानुगत के सिधांत हो गए ये में साथ होता है और एक के दो होते हैं तो टोटल निला के हमारे पास नौ सिधानत होगे पहला होगे बीजगोज के निधानतर का सिधानत वो बीजगोज जो है कभी मरता नहीं है वो ट्रांसपर होता रहता है निशत है समानता के सिधान नेर्क होता है कि विप्रीद विजगोज को और नियुका मतलब होता है पर यानि की विप्रीद दिसामे रहता है लेकिन उसके 16 PD तक का भी आ सकता है उसका रेस्पेक्ट रेस्य होता है 1 by 2, 1 by 4, 1 by 8 माता पिता दादा दादी उसके बाद जो है नेक्स अंध पीडी जो है पिछे वो इस तरह के रेस्य में आता रहेगा गुन नेक्स्ट है अरजित गुनों का अवितरन का सिधान्त अरजित गुनों के अवितरन का सिधान्त ये कहता है कि माता पिता दुआरा जो अरजित गुन होता है उसके लाइफ टैम में उसके जीवन काल में वह गुन जो है बच्चों में ट्रांसफर नहीं होगा उसे अरजित सब्सक्राइब करें तो कि उसको अर्जीत गुनों का वितरेंगा सिधान प्रीटरह से आप कि अगर किसी कि प्रया वरनिये एफेक्ट से या किसी कारणबास तो उसके मत वैदि भाट्य बच्चे जो है वह फी लंबे-लंबे अब होंगे क्योंकि वह अपने हाइट वाला जो मामला जो है उसको वित्रन करेंगे तो उसको उसको हम अर्जित गुनों के वित्रन का सिधान्त करते हैं अर्जित गुनों के वित्रन का सिधान्त हम लोग दो तरह से बात सकते हैं एक होता है लैमा का सिधान्त यह कहता है कि फ होगा उसको बोलते हैं लैमा के सिधान्त और फिजिकल गुन होगा और सुछने वाला गुन होता है जो भूतीक नहीं होंके वह क्या होता है थिंखिंग वाला आता है उसे हम डार्विन का सिधान करते हैं भीनता का सिधान नेक्स्ट है लास्ट है यह कहता है कि अगर माता-पिता का संतान दो संतान है तो उसका दोनों संतान भीन होगा क्योंकि एक जैसा वह नहीं हो सकता है क्योंकि सबका अलग होता है सबका जो है बनाबट अलग होता ह यह सारे चीजे मैटर करती है सब को डिफ्रेंसियेट करते हैं दुसरे को और एक समान नहीं होता है आप यह देख लिजे कि बायमेट्रिक जो किसी का अंगुठा का बैट मैट्रिक होता है सबका अलग-अलग होता है किसी दुनिया में कोई ऐसा भी रखती नहीं है जिसका किस से मैच कर जाए सबका अलग-अलग बायमेट्रिक है तो यह जान सकते हैं कि भींता कर्षिधांत कितना हद तक बिल्कुल सही कहता है यह भींता कर्षिधांत मतलब